Hello my dear friends, स्वागत है आप सभी का MRY Study में। मैं हूं आपके साथ रिजवान और आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे हिस्ट्री का 15 chapter Framing of the Constitution. तो जैसे कि आपको पता है कि इसके पहले जो वीडियोस बनाई हैं, अगर आपने उनको नहीं देखा है, ठीक है, वो भी रिलेटेड टॉपिक्स हैं आपके सिलेबस से, उन वीडियोस को भी आप देख लीजिए। उसमें Mahatma Gandhi का जो चैप्टर पढ़ाया था मैंने, उसको भी आप देख लीजिए। बहुत अच्छी तरह डिटेल नोट्स में मैंने बना के दिया है। उन नोट्स को अगर आप लिख लेंगे अगर एक बार, तो आप देखिएगा कि आप एग्ज़ाम में अच्छी तरह आंसर्स को, अ, अटेम्प्ट कर पाएंगे, ठीक है ना। तो इसी के साथ साथ हम अपना ये वाला चैप्टर शुरू करते हैं, ठीक है। और अगर आपको चैप्टर से चैप्टर वाइज अगर कोई रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन दिख रहा हो, वहाँ पे कमेंट में लिख दीजिए करें, ठीक है। इसी के साथ हम शुरू करते हैं अपना ये वाला चैप्टर, ठीक है, the beginning of a new era. जैसे कि आप समझ सकते हैं कि इसकी हेडिंग के नीचे लिखा हुआ है the beginning of a new era, मतलब कि इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के बाद अब इंडिया का एक नया युग शुरू होने जा रहा है, ठीक है ना। तो इसी के साथ हम शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक मोटिवेशनल थॉट आप लोगों के लिए कि सफलता का कोई मंत्र नहीं है, यह तो सिर्फ परिश्रम का फल है। So there is no formula for success, okay, it is only the value of your hard work, ठीक है। तो आपको इसी चीज़ को मानते हुए चलना है। तो इंट्रोडक्शन पार्ट पे हम आते हैं। तो इंट्रोडक्टरी पार्ट जो है हमारा जो चैप्टर का, वो कॉन्स्टिट्यूशन पर ही बेस्ड है, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन जब लागू हुआ वो कब हुआ? 26 जनवरी 1950 में लागू हुआ, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट डेट है कि ये अफेक्ट में कब आया, 26 जनवरी 1950 में, ठीक है। अब इसको कुछ लोग बोलते हैं 26 नवंबर 1949, ठीक है। 26 नवंबर 1949 को पूरा जो, जो ड्राफ्टिंग कमेटी का जो चल रहा था कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में जो प्रोसेस, वो ख़त्म हुआ था, ठीक है ना। इसको एनेक्ट कब करा गया था, तो एनेक्ट कब क-, सिक्स, 26 जनवरी 1950 को करा गया था और उसी दिन हम मनाते हैं रिपब्लिक डे, ठीक है। आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए, ठीक है। तो क्या हुआ कि इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया गया। अब क्यों बनाया गया तो वो भी रीजंस पढ़ेंगे हम इस चैप्टर में कि व्हाट आर द रीजंस, ठीक है। और क-, को-, कमेटी में कौन-कौन से लोग थे, किन की वजह से ये कॉन्स्टिट्यूशन बना और क्या ऐसा मतलब लोगों को लगा कि हाँ कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाना चाहिए, अ, और लीडर्स के थ्रू बनाया जाना चाहिए। तो ऐसा हम चैप्टर्स में पढ़ेंगे। जो कॉन्स्टिट्यूशन है जो हमारे इंडिया का, वो सबसे बड़ा है, ठीक है। It is the longest constitution. और पहली चीज़, अ, जो लेंथ में भी बड़ा है और साथ ही साथ कॉम्प्लेक्सिटी भी है। कॉम्प्लेक्सिटी क्यों है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में? बिकॉज हमारी जो कंट्री है वो डाइवर्सिफाइड है, मतलब कि बहुत सारी, अ, अलग-अलग कम्युनिटीज़ हमारे यहाँ इंडिया में रहती हैं, अलग-अलग जो कल्चर है हमारे इंडिया में, डाइवर्सिफाइड कल्चर्स हैं वो हमारे इंडिया में हैं, ठीक है। इस वजह से जो इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो लंबा है और कॉम्प्लेक्सिटी भी है उसमें।
ठीक है। अदर चीज़ अगर हम देखें, जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको डिज़ाइन क्यों करा गया, तो कॉन्स्टिट्यूशन को डिज़ाइन इसलिए करा गया क्योंकि जो हमारे जो इंडिया का जो जितना भी, उम, लोग रह रहे हैं, जितने भी लोग रह रहे हैं, उनको एक साथ मिलाने के लिए, मतलब कि अगर वो, अ, चीज़ अगर हम किसी पे लागू कर रहे हैं तो वो हम पूरी कम्युनिटी के, पूरे इंडिया की जितनी भी पॉपुलेशन है उस पे लागू कर रहे हैं। हम किसी भी, अ, कम्युनिटी को नहीं देख रहे हैं, ना किसी भी रेस को देख रहे हैं, ना किसी रिलीजन को देख रहे हैं, हम सिर्फ अपने इंडिया के जितने भी पीपल हैं उस पर लागू कर रहे हैं। और साथ ही साथ इंडिया को चलाने के लिए आगे जब जो ब्रिटिशर्स का टाइम ख़त्म हो गया, अब इंडिया का जो न्यू एरा है उसको चलाने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन को बनाना ज़रूरी था। हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो फ्रेम्ड कब हुआ, तो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो दिसंबर 1946 से लेकर दिसंबर 1949 तक जो है फ्रेम करा गया, मतलब इस पर वर्क चला, ठीक है। आज़ादी से एक साल पहले ही हम कह सकते हैं इसका वर्क चला। और कौन-कौन लोग थे, तो हम कह सकते हैं कि जो लीडर्स जो बनाए गए थे, जो कांग्रेस के जो लीडर्स थे वो लोग थे कुछ, और जो मुस्लिम लीडर्स थे वो तो इसमें साथ नहीं दे रहे थे, ठीक है। बाकी हम चैप्टर में आगे पढ़ेंगे क्यों नहीं दे रहे थे। और साथ ही साथ जो कांग्रेस के जो लीडर्स थे वो इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे थे कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में, ड्राफ्ट करने में, ठीक है। During this time इस draft were discussed clause by clause in the constitution assembly. और जो ये पीरियड चला, जो मतलब अगर हम देखते हैं दिसंबर 1946 से लेकर दिसंबर 49 तक, तो ये पीरियड कब का था? ये पीरियड था कि मतलब जब कॉन्स्टिट्यूशन को हमने क्या करा, क्लॉज बाय क्लॉज, मतलब कि जो भी अगर जो व्यूज़ ला रहे थे जो हम कम्युनिटी से, या फिर जो व्यूज़ ला रहे थे हम पॉपुलेशन से, या जितने भी लीडर्स थे, तो उनकी पॉपुले उनके व्यूज़ को समझ कर हम ऐसा देख रहे थे कि क्या ये क्लॉज सही रहेगा, ये कॉन्स्टिट्यूशन में रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए। दूसरी चीज़ यहाँ पर ये आती है कि ये जो असेंबली है वो 11 सेशंस में हुई थी और साथ ही साथ 165 डेज़ के लिए हुई थी। और जब ये सेशंस नहीं होते थे तो उस टाइम पर क्या होता था, कॉन्स्टिट्यूशन को रिफ़ाइन करा जाता था। रिफाइंड का मतलब है कि जैसे कि हम इम्प्योरिटीज़ निकालते हैं ना किसी भी चीज़ से, उसको रिफ़ाइन करते हैं, वैसी कॉन्स्टिट्यूशन से भी हम रिफ़ाइन कर रहे थे चीज़ों को। जो हम इस चैप्टर में ये पढ़ेंगे कि हम जो कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के पीछे की जो हिस्ट्री रही वो क्या थी, ठीक है ना, और जो इतना बड़ा जो नेशन के लिए चलाने के लिए जो कॉन्स्टिट्यूशन बना उसके पीछे का क्या रीज़न रहा, ठीक है। तो, तो अ ट्यूमिल्टस टाइम, अब ये पहला टॉपिक है ट्यूमिल्टस टाइम। तो ट्यूमिल्टस टाइम, ट्यूमिल्टस टाइम जो है हम इसको क्यों बोलते हैं, तो इंडिया का ये जो एरा रहा है, जो पहले का जो कॉन्स्टिट्यूशन बना नहीं था, उस टाइम पे जब कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट करा जा रहा था, जब एक एक क्लॉज को देखा जा रहा था, उस टाइम पे क्या हुआ, इंडिया का जो सिनेरियो था वो कुछ ऐसा था कि वो उसमें लोग एक्साइटेड भी थे और साथ ही साथ कंफ्यूज्ड भी थे और डिसअपॉइंटेड भी थे, इसलिए हम इसको बोलते हैं ट्यूमिल्टस।
ठीक है, इंडिपेंडेंस मिलने वाली है। और बहुत से लोग डिसअपॉइंट थे कि मतलब अब उनको इंडिया छोड़कर जाना पड़ेगा दूसरे नेशन में, मतलब कि पाकिस्तान में। तो यहाँ पर पार्टीशन का भी यहाँ पे प्रॉब्लम हुआ था, ठीक है। और साथ ही साथ क्या हुआ, जैसे कि रॉयल इंडियन नेवी बॉम्बे में और बाकी की जो सिटीज़ थी वो अपराइज कर रही थी, ठीक है, 1946 में। ये एक्साइटमेंट मान सकते हैं हम। और साथ ही साथ क्या हुआ, जो मुस्लिम और हिंदू की जो, जो क्या बोलते हैं यूनिटी थी, जो हारमोनी थी, वो उधर पे हो नहीं पाई थी, उसका बिखराव हो गया था, मैनिफेस्टेड हो गई थी वो। और जो पॉलिटिकल पार्टीज़ थी जैसे कि कांग्रेस और मुस्लिम लीग, अगर जैसे कि आपको पता है कि कांग्रेस में ज़्यादातर हिंदू मेजॉरिटी रही और मुस्लिम लीग में मुस्लिम मेजॉरिटी रही, तो वहाँ पर सोशल हारमोनी भी सेटल नहीं हो पाई। तो ये हम कह सकते हैं कि ये जो टाइम था ये टुमिल्टस था। और कलकत्ता में आपको पता है कि कैसे वहाँ पर दंगे हुए, ठीक है, 1946 में, जब मुस्लिम लीग की ज़्यादातर सीटें थी और उस टाइम पे पार्टीशन भी हो रहा था। तो कैसी प्रॉब्लम यहाँ पर फेस करनी पड़ी, आपको पता होना चाहिए कि ब्रिटिशर्स के पहले यहाँ पर राजाओं का राज था, नवाबों का राज था, ठीक है, महाराजाज थे। तो उसी वजह से जब ब्रिटिशर्स गए तो, तो इन लोगों ने सोचा कि अब हम लोगों को हमारा जो पद है वो वापस मिल जाएगा, ठीक है ना। तो जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि वन थर्ड सब कॉन्टिनेंट, मतलब कि इंडिया का जो वन थर्ड पार्ट है उसमें नवाब और महाराजाज थे, जिन्होंने क्या करा, ब्रिटिशर जब गए तो उनकी जगह ले ली, ठीक है। तो इस वजह से कॉन्स्टिट्यूशन में यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट हुई बनने में कि अब जो मतलब हम देखें तो ब्रिटिशर्स यहाँ इंडिया से लेफ्ट कर चुके हैं, और जो प्रिंसेस थे वो सोच रहे थे कि अब ब्रिटिशर्स चले गए हैं यहाँ से, तो अब हमें जो मतलब हमारा जो पुराना पद है वो हमें मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ये चीज़ प्रॉब्लम हमें देखने को मिली, ठीक है। ये यहाँ पर कांग्रेस को भी बहुत प्रॉब्लम आई, फिर इसको सुलझाने में आगे चैप्टर पे हम पढ़ते हैं। The making of the constituent assembly. तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की अगर हम बात करते हैं तो कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली क्या है, जो जैसे कि कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में जितने लोग जुटे उसको जो असेंबली बनाई गई उसको हम कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बोलते हैं, ठीक है। अब मेंबर कहाँ से चुने जाएं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, तो सबसे पहली चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि पहले यूनिवर्सल फ्रेंचाइजी का कोई वो नहीं था, ठीक है। यूनिवर्सल फ्रेंचाइजी तो जो थी उसका कोई रोल नहीं था, क्योंकि जब 1945 से लेके 46 के बीच में विंटर का विंटर का जो सीज़न था उसमें प्रोविंशियल इलेक्शंस हुए, तो उसमें 10 टू 12% का जो इलेक्शन जो थे वो रिप्रेजेंटेटिव्स के लिए हुए थे, मतलब 10 टू 12% जो इलेक्शन में लोग पार्टिसिपेट कर सके, कर सके थे, ठीक है। उस वजह से क्या हुआ, जो कांग्रेस पार्टी थी वो डोमिनेट कर गई, ठीक है। क्यों, उसी वजह से 11 से 11 में से 8 प्रोविंसेस कांग्रेस के अंडर आ चुके थे, और मुस्लिम लीग इस चीज़ से बहुत ज़्यादा नाराज़ थी, आपको पता होना चाहिए।
और प्रोविंशियल इलेक्शंस में मुस्लिम्स के लिए भी कुछ सीट रिजर्व थी, लेकिन जो जनरल की जो सीट्स थी, मतलब कि जो मेजॉरिटी अगर हम कहें तो वो कांग्रेस के अंडर में आ चुकी थी। अब इससे लीग को क्या प्रॉब्लम हुई, तो लीग इस वजह से क्या मानती है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली है वो ब्रिटिशर्स की बनाई हुई नीति है, इसलिए वो इसको नहीं मानती थी, ठीक है। अब कौन से लोग आ सकते हैं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, अब मुस्लिम्स तो नहीं आ रहे, तो अब कौन बचे, कांग्रेस के लोग बचे, और साथ ही साथ जो बी आर अंबेडकर की जो पार्टी थी, ठीक है ना, जो इसमें से 82% जो मेंबर्स थे वो किसके थे, कांग्रेस के थे, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए, ये बिग पॉइंट यहाँ पर माना जाता है। अब जो बाकी मेंबर थे, मतलब 82 तो इसके हो गए, और जो बाकी मेंबर थे वो कुछ मुस्लिम लीग्स के थे, और साथ ही साथ किसके थे, जो बी आर अंबेडकर की जो पार्टी है वो उसके थे जो कुछ मेंबर्स, ठीक है। Congress have different members with different criticism. Some members inspired socialism while other were defender of lordism. अब कांग्रेस में ही कुछ ऐसे नेता थे जो कुछ मानते थे कि सोशलिज्म पे विश्वास करते थे, कुछ लॉर्डिज्म पर विश्वास करते थे, ठीक है ना। तो ठीक है, इसके साथ साथ ये जो आर्ग्यूमेंट्स हुए वो पेपर्स में छापे गए, ठीक है, और ये प्रपोजल जो थे वो पब्लिक डिबेट्स के ज़रिए हुई, मतलब कि भाषण होता था जहाँ पर जो लोग थे, जो पॉपुलेशन थी, ठीक है, जैसे कि आज भी होती है भाषण न्यूज़ में, वैसे क्या बोलते फिजिकली होती थी रियल में, आज वर्चुअली हम उसको देखते हैं, ठीक है, तो वैसे होती थी। तो इससे क्या होता था कि जो पब्लिक थी वो पार्टिसिपेट करती थी और अपने व्यूज़ रखती थी, ठीक है। अब यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जब बनी तो प्रॉब्लम क्या क्या क्रिएट होती थी जिसकी वजह से कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी, ठीक है। पहली चीज़ तो यहाँ हमें ये चीज़ देखनी चाहिए कि जो इंडिया की जो प्रॉब्लम थी, जैसे इंडिया एक कॉम्प्लेक्स कंट्री है और कॉम्प्लेक्स कंट्री में हर चीज़ का मतलब हर कल्चर अलग, आ, कुछ माइनॉरिटीज़ भी हैं जैसे कि मुस्लिम, क्रिश्चियंस, तो इनके लिए क्या-क्या होना चाहिए। तो इसमें हमें देखा गया कि जो माइनॉरिटीज़ थे उनकी लिंग्विस्टिक ग्रुप का हमें क्या करना था, हमें उसको प्रोटेक्ट करना था, ठीक है, उनकी मदर टंग का हमें रिस्पेक्ट करना था। और साथ ही साथ साथ रिलीजियस जो माइनॉरिटीज़ थे उनके लिए एक अलग से एक रूल बनाना चाहिए था, सेफ गार्ड देयर, ठीक है, स्पेशली सेफ गार्ड करना चाहिए था। और जो दलित्स थे जिनको मतलब इंडिया में शुरू शुरू में क्या हो रहा था, उनको बिल्कुल भी रिस्पेक्ट नहीं दी जा रही थी, तो उनके लिए भी एक अलग से रूल बनाना चाहिए था, क्योंकि ये बी आर अंबेडकर की मांग थी, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें ये चीज़ देखने को मिलती है। और आगे बढ़ते हैं तो डोमिनेंट वॉइस, ठीक है। अब यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कौन सी ऐसी वॉइसेस थी, मतलब कि कौन से ऐसे लोग थे जो डोमिनेंट थे। तो सबसे पहले तो अगर हम देखें तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में 300 मेंबर्स थे, यहाँ पर पहला पॉइंट बनता है कि three there are three hundred members, ठीक है। और जो सिक्स मेंबर थे उन्होंने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाया कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में। वो सिक्स लोग कौन थे? तो सबसे पहले तीन लोग देखें तो वो कांग्रेस से थे, ठीक है, they are representative of Congress. कौन? जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और राजेंद्र प्रसाद। अब जवाहरलाल नेहरू का क्या रोल है यहाँ पे? तो जवाहरलाल नेहरू ने आपको पता होगा ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, ठीक है, अगर नहीं पता तो यहाँ पर मार्क कर लीजिए। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन लाए थे जिसमें उन्होंने एक मुद्दा रखा था नेशनल फ्लैग का, जिसमें उन्होंने कहा था कि नेशनल फ्लैग जो है वो हॉरिजॉन्टल ट्राई कलर और saffron white and dark green in equal proportion होना चाहिए with a wheel in navy blue at a centre, ठीक है, ये इन्होंने कहा था। दूसरी तरफ अगर हम देखते हैं तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे उन्होंने वो क्या करते थे कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में, जो उनका सेकंड रोल अगर हम देखते हैं तो वो क्या करते थे, जितने भी रिकॉर्ड्स होते थे, ठीक है, जो अपोजिंग पॉइंट्स होते थे, जो व्यूज़ होते थे, उनका एक रिकॉर्ड बनाते थे और कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में पेश करते थे, ठीक है, और उसके ऊपर चर्चा होती थी। थर्ड रोल अगर हम देखें तो राजेंद्र प्रसाद के कहते हैं, तो राजेंद्र प्रसाद को हम कहते हैं president of the constituent assembly, ठीक है, और ये इंडिया के सबसे पहले राष्ट्रपति भी थे, प्रेसिडेंट थे, ठीक है, फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ठीक है। तो ये क्या करते थे, जो लोग वहाँ पर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में स्पीक में स्पीक करते थे उनको क्या बोलते हैं, राइट दिया जाता था, जो चांस दिया जाता था, सॉरी राइट नहीं, चांस टू स्पीक, ठीक है। और वहाँ पर जो लोग थे उनके बीच में कोई लड़ाई झगड़ा ना हो, उसको मेंटेन करने के लिए राजेंद्र प्रसाद को प्रेसिडेंट बनाया गया था, जैसे, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखते हैं तो तीन लोग और कौन थे, तो B R Ambedkar. B R Ambedkar को क्यों बनाया गया चेयरमैन ऑफ ड्राफ्टिंग कमेटी? वो इसलिए क्योंकि जो बी आर अंबेडकर थे वो लॉयर थे और साथ ही साथ इकोनॉमिस्ट भी थे, और गांधी जी ने उनको सलाह दी थी कि तुम्हें लॉयर मिनिस्टर बनना चाहिए यूनियन कैबिनेट में, ठीक है, लॉ मिनिस्टर का पद लेना चाहिए, उन्होंने ऐसा सलाह दी। तो इसी वजह से उनको चेयरमैन ऑफ ड्राफ्टिंग कमेटी बनाया गया कॉन्स्टिट्यूशन में, और वो ये सारे लॉ वगैरह देखते थे जितने भी, उसको पास कराने का उन्हीं का जिम्मा था, ठीक है। और उनके अंडर दो और लॉयर काम करते थे, कौन? पहले के एम मुंशी और जो गुजरात से थे, और अलादी कृष्णस्वामी जो कहाँ से थे, मद्रास से थे, ठीक है। ये इनको असिस्टेंट कौन करता था, मतलब कि इनकी जो हेल्प कौन करता था इनके रिकॉर्ड्स को मेंटेन करवाने के लिए, तो दो सिविल सर्वेंट्स को बनाया गया था। पहले कौन थे, B N Rai, constitutional adviser to the government, ठीक है, ये एडवाइज़र थे।
और ये क्या करते थे, बैकग्राउंड पेपर की वो क्या सीरीज प्रिपेयर करते थे जो कि पॉलिटिकल सिस्टम जो अदर कंट्रीज से लिया जा रहा है, ठीक है ना, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो लागू हुआ है, जो अदर कंट्रीज से लिया जा रहा है, उसको मेंटेन करते थे, ठीक है। और जो दूसरे थे वो चीफ ड्राफ्ट्समैन थे एस एन मुखर्जी, जो क्या करते थे, जो जितने भी उनके पास एबिलिटी थी कि वो कॉम्प्लेक्स प्रपोजल को क्लियर, अ, लैंग-, लीगल लैंग्वेज में रखते थे, ठीक है। तो यहाँ पर ये दो, अ, इनके सर्वेंट्स थे, सिविल सर्वेंट्स थे जो असिस्टेंट करते थे। इसके बाद, अ, जो बुक थी वो तीन, तीन साल में बनी और इसको क्या हुआ कि 1946 से लेकर नाइनटीन फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन तक हम देखते हैं ये, और इसको प्रिंट करवाया गया था, ठीक है ना, ये प्रिंटेड है कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। और इसमें कॉन्फ्लिक्ट्स किस किस के बेसिस पे हुए, तो कॉन्फ्लिक्ट्स अगर हम देखें तो इंडियन लैंग्वेजेस, ठीक है, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक जो सिस्टम है नेशन का उसके ऊपर, कुछ मोरल वैल्यू जो सिटीजन्स के लिए लागू होती हैं, ठीक है, जो डूज और डोंट्स हैं उनके ऊपर इसमें काम करा गया। आगे आता है the vision of the constitution. अब विजन क्या है कॉन्स्टिट्यूशन का, ठीक है, तो ऑन 13 दिसंबर 1940 Jawaharlal Nehru introduce the objective resolution in the constituent assembly. 13 दिसंबर 1946 को क्या हुआ, जवाहरलाल नेहरू ने क्या करा, अ, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को पेश करा, जिसमें उन्होंने क्या बोला कि, अ, जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है, ठीक है, वो क्या दर्शाती है कि हमारा जो इंडिया है वो इंडिपेंडेंट सॉवरेन रिपब्लिक है, ठीक है, जो इंडिया की जो सिटीज़न है उनको इक्वलिटी और साथ ही साथ फ्रीडम मिलेगा, और जो माइनॉरिटीज़ हैं, बैकवर्ड क्लास हैं, ट्राइबल एरिया के जो पीपल हैं और जो अदर बैकवर्ड क्लासेस हैं उनके लिए अलग एक पॉलिसीज़ बनाई जाएंगी, ठीक है। और साथ ही साथ नेहरू ने ये भी बोला कि अगर हम हिस्ट्री में जाएं, अगर हम देखते हैं तो स-, जो चाइल्ड मैरिज वाला जो है और विडो को रीमैरिज ना करने का, तो उनके जो सोशल रिफॉर्म्स, जो सोशल इविल्स थे उनके लिए भी यहाँ पर सोशल रिफॉर्म्स बनाए जाएंगे, ठीक है, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में उन्होंने कहा, ठीक है। और उन्होंने, अ, जो अमेरिका में अमेरिकन और फ्रेंच रेवोल्यूशन जो हुई थी उसका भी उन्होंने एग्जाम्पल दिया अपनी स्पीच में, ठीक है। वो पूरा आपको सोर्स में मिल जाएगा, आप उस सोर्स को पढ़ सकते हैं, पूरा सोर्स के बेस्ड पर ही ये लिखा हुआ है, ठीक है। Nehru was locating the history of the constitution making India with a longer history of struggle of liberty and freedom. Liberty और फ्रीडम के लिए जो स्ट्रगल हुआ उसके बेसिस पर हमें कॉन्स्टिट्यूशन मिला, ठीक है, he did not define the specific form of democracy and suggested that this had to decide through deliberation. ये आराम से मतलब ऐसा डिसाइड होगा, ये हुआ फिर बाद में डेमोक्रेसी डिसाइडेड, ठीक है, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में तो पहले उन्होंने, अ, अपनी स्पीच में कहा था ये, लेकिन जब कॉन्स्टिट्यूशन बनता गया तो यहाँ पर डेमोक्रेसी का भी एक वर्ड आ गया, India as a democratic country, ठीक है। He said he we are not going to just to copy the government in India, fit in with the temper of our people and be acceptable by them. हम सिर्फ इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में जो, जो इन अदर कंट्रीज से जो पॉलिसीज़ ली गई हैं या पॉइंट्स लिए गए हैं अदर कॉन्स्टिट्यूशन से, हम उनको कॉपी नहीं कर रहे हैं, बल्कि वो चीज़ हमें चाहिए थी, वो हमारी इंडिया की प्रॉब्लम थी तो उसको हम दूर कर रहे हैं, ठीक है, ये उनका कहना था। अगर हम आगे देखते हैं the will of the people, ठीक है, तो जो सोमनाथ लहरी थे, एक जो कॉन्स्टिट्यूएंट, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में थे, वो क्या चाहते थे कि जो ब्रिटिश इंपीरियलिज्म है उसको दूर कर दिया जाए, ठीक है। अब इसको दूर कर दिया जाए, ये तो पूरे इंडियंस की प्रॉब्लम, अ, मतलब, अ, प्रॉब्लम थी, तो उसको दूर करना था कि ब्रिटिशर्स का एक कुछ भी चीज़ हमारे इंडिया में ना रह जाए, ठीक है। तो उन्होंने, उम, मेंबर्स के सामने आर्ग्यू किया कि, अ, जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में जो हम जो कॉन्स्टिट्यूशन के जो पॉइंट्स ले रहे हैं वो कुछ तो ब्रिटिशर्स के द्वारा बनाए गए हुए हैं, तो हम उसको क्यों ले रहे हैं, ठीक है, हमें तो ब्रिटिशर्स की कोई पॉलिसीज चाहिए ही नहीं अपनी इंडिया में। तो इसी के बेसिस पर जवाहरलाल नेहरू जो थे, उन्होंने कहा कि ये बात सच है कि ब्रिटिशर्स की हम पॉलिसीज़ ले रहे हैं, लेकिन हमें पीपल्स की राय भी लेना चाहिए, बिकॉज हम पीपल्स के लिए ही काम कर रहे हैं, है ना, इंडिया के पीपल्स के लिए ही काम कर रहे हैं। तो इस वजह से, अ, जब उन्होंने, अ, बाकी सारे सोशल स्ट्रगल्स के बारे में बताया और जितने भी इक्वालिटी के बेसिस पर, डेमोक्रेसी के बेसिस पर, जस्टिस के बेसिस पर जो नाइनटीन सेंचुरी में, ठीक है, जो प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई उसके बेसिस पर बताया, जैसे कि सोशल रिफॉर्म्स हुए जिसमें चाइल्ड मैरिज को अपोज करा गया, विडोज़ को, अ, अलाउ करा गया रीमैरिज के लिए, और जितने भी सोशल जस्टिस थे वो दिलाया गया। तो इस वजह से उन्होंने कहा कि हमें लोगों के विचारों को रखते हुए इसको मानना पड़ रहा है, हम इसलिए नहीं मान रहे हैं क्योंकि ये ब्रिटिशर्स ने लागू करा है, ठीक है। तो ये यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा था। तो स्वामी विवेकानंद जी जो थे वो हिंदुइज्म को फैला रहे थे, ठीक है। ज्योतिबा फुले जो थी महाराष्ट्र की, वो क्या चाह रही थी कि डिप्रेस्ड कास्ट और communities and socialist organise workers and peasants they were demanding economic and social justice. उनको इकोनॉमिक और सोशल जस्टिस चाहिए था। जो स्वामी विवेकानंद जी थे वो रिलीजन के बेसिस पर ये कर रहे थे कि जो रिलीजियस, अ, रिलीजन के बेसिस पर हम सबको क्या चाहिए, जस्टिस चाहिए। और ये सारी चीज़ों को देखते हुए जवाहरलाल नेहरू ने ये बातों को कहा, ठीक। तो यहाँ पर ये, अ, व्यूज़ रखते हुए जो पॉपुलेशन की जो व्यूज़, अ, रखे, जो लीडर्स के जो व्यूज़ रखे, तो यहाँ पर, अ, इससे हमें पता चलता है कि यहाँ पर कितना ज़्यादा ज़रूरी था कॉन्स्टिट्यूशन में इन पॉइंट्स को रखना। और साथ ही साथ जो इंडियंस थे जो हमारे जो इंडिया के जो पीपल थे वो रिप्रेजेंटेटिव्स की मांग कर रहे थे कि हमें कुछ अपने लीडर्स चाहिए जो हमारी, हमारे खुद के रूल्स बनाए और हमारे हिसाब से रूल्स बनाए, ठीक है। तो इस वजह से प्रोविंशियल गवर्नमेंट में इंडियंस रिप्रेजेंटेटिव्स या फिर कांग्रेस रिप्रेजेंटेटिव्स की भी मांग हुई, कुछ मुस्लिम लीग्स के रिप्रेजेंटेटिव्स भी थे उसमें, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि 1937 में जब इलेक्शन हुआ तो एट, एट सीट्स वहाँ पर आई और कॉन्स्टिट्यूशन में इंडिया के जो जितने भी रिप्रेजेंटेटिव्स वहाँ पे थे वो उसमें मिनिस्ट्रीज़ में आ सके, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशन को 1946 में यहाँ पर इंडिपेंडेंस सॉवरेन रिपब्लिक ऑफ यहाँ पर मिला, ठीक है, इंडिया का। तो देख सकते हैं आप कि मतलब यहाँ पर ऐसे इन विल ऑफ द पीपल को रखते हुए कैसे कॉन्स्टिट्यूशन को यहाँ पे इम्प्लीमेंट करा गया, ठीक है। तो ये था हमारा first part of the video, ठीक है। इसके बाद हम सेकंड पार्ट पढ़ेंगे जिसमें हम थोड़ा और थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे इस सबको, और आपको इस चैप्टर से, इस पार्ट से रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं अगले पार्ट में, जब तक के लिए बाय।